बीते 26 दिनों के कड़कड़ाती ठंडी में हजारों किसान रोड पर आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन केंद्र की मोदी सरकार भी अड़ी हुई है। मोदी हिटलर शाही की भूमिका निभा रहे हैं, ऐसा आरोप वंचित बहुजन आघाड़ी के अध्यक्ष प्रकाश आंबेडकर इन्होंने लगाया है।
कृषि कानून रद्द करने से भारतीय जनता पार्टी का कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन मोदी सरकार ने निर्णय पक्का कर रखा है कि हमने झुकना नहीं है। पत्रकार परिषद में वंचित बहुजन अघाड़ी के अध्यक्ष प्रकाश आंबेडकर ने यह बातें कही। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से किसानों के हित में झुकने की अपील भी की। वे त्रिमूर्ति नगर में आयोजित पार्टी के कार्यकर्ता सम्मेलन में मार्गदर्शन करने आए थे। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की वैचारिक दिशा हिटलरवादी है। केंद्र व राज्य सरकार किसानों के संदर्भ में असंवेदनशील है। केंद्र द्वारा लागू किए गए तीन कृषि कानूनों से यह स्पष्ट हो गया है कि सरकार किसानों का अनाज नहीं खरीदेगी, जिससे देश में अन्न सुरक्षा की समस्या निर्माण होगी। देश में पैंतीस फीसदी लोग गरीबी रेखा के नीचे है। पत्रकार परिषद में विनय भांगे, धनराज वंजारी, रमेश पीसे, संजय हेड़ाऊ, रवि शेंडे, राहुल दहीकर उपस्थित थे। मुंबई में रिलायंस इंडस्ट्रीज के कॉर्पोरेट कार्यालय पर अखिल भारतीय किसान संघर्ष समिति की ओर से राज्य मंत्री बच्चू कड़ू ने मोर्चा आयोजित किया था। इस संदर्भ में आंबेडकर ने कहा कि आंदोलन करने का अधिकार मंत्री को नहीं होता। मंत्री को अनुशासन का पालन करना आवश्यक है। अगर मुझ जैसा मुख्यमंत्री होता तो बच्चू कड़ू से इस्तीफा ले लेता। कानून सब पर लागू होता है। उन्होंने यह भी कहा कि केजरीवाल ने अगर अनुशासन का पालन किया होता तो आज वे प्रधानमंत्री होते।
त्या दिवशी या सरकारचे नाके नऊ आल्याशिवाय राहणार नाहीत. मग मोदी किती स्वतःला हिटलर समजो, त्याला झुकण्याशिवाय दुसरा पर्यायच नाही आहे. का किसान दिल्लीमध्ये बाहेरून येतो, हा ऑर्गनाइज कामगार दिल्लीमध्येच आहे. एक दिवसाचा संप त्यांनी या खाजगीकरणाच्या विरोधात केलाय आणि किसानाने हा इश्यू घेतला तर तो दिल्लीच्या आतमध्ये बसून सरकारला जाम करतो अशी परिस्थिती आहे. तेव्हा त्यांनी तो घ्यावा हा आग्रह मी त्याही नेत्यांना करतोय आणि त्या पद्धतीने काही जणांशी काही जणांना त्या किसान नेत्यांशी बोलायलाही सांगितलेलं आहे.